Hello students, myself Arjumand Qureshi, Zoology Department, Government PG College Jhalawar. आज जो है हम BSc part second paper one unit one जो है उसी के आगे वाले सिस्टम को कंटिन्यू करेंगे पैलीमोन या प्रॉन के। पिछली बार जो है हम लोग ने बात किया था ब्लड वैस्कुलर सिस्टम की। आज जो है हम स्टार्ट करेंगे नर्वस सिस्टम या तंत्रिका तंत्र। नर्वस सिस्टम जो है पैलीमोन या प्रॉन में टिपिकल एनिलिडियन टाइप का ही है और यहाँ फ्यूजन है गैंग्लियन का ज़्यादा और ये नर्वस सिस्टम जो है ये तीन भाग में बटा हुआ है central nervous system, peripheral nervous system and sympathetic या ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। तो यहाँ पर ये जो तीन पार्ट हैं, central nervous, peripheral nervous system और सिंपैथेटिक या ऑटोनॉमिक। तो सबसे पहले हम जो है सेंट्रल नर्वस सिस्टम की बात करें, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसमें सबसे पहले बात आएगी ब्रेन। और ये ब्रेन जो है पैलीमोन में ये रोस्ट्रम के बेस पर और ईसोफेगस के ऊपर प्रेजेंट है। इसी कारण जो है इसको नाम दिया गया है supra oesophageal ganglion. Supra means above the oesophagus. तो ये सुप्रा ईसोफेजियल गैंग्लियन या ब्रेन जो है ये रोस्ट्रम के बेस पर प्रेजेंट है और पेरिफेरल पार्ट में इससे निकलेंगी तीन जोड़ी नर्व्स, एंटीन्यूलेरी, एंटीनेरी और ऑप्टिक नर्व। एंटीन्यूलेरी नर्व जो है जैसा कि डायग्रामेटिक दिख रहा है ये एंटीन्यूल को जाएगी और ये आ, साथ में स्टेटोसिस्टिक नर्व को भी सप्लाई करेगी, स्टेटोसिस्ट को भी। और ये स्टेटोसिस्ट या संतुलन पुट्टी जो है वो बैलेंसिंग का काम करेगी। फिर एंटीनरी नाम से लग रहा है एंटीनरी नर्व एंटीना को जाएगी और एक जोड़ी ऑप्टिक नर्व जो है वो जाएगी नेत्र में। तो इस तरह से ये ऊपर की ओर जो है तीन जोड़ी नर्व गया सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन से। सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन आकर नीचे की ओर जुड़ेगा सब इसोफेजियल गैंग्लियन से और इन दोनों को जोड़ने का काम करेगी सरकम इसोफेजियल कमिश्योर। ऐसा माना जाता है कि कमिश्योर जो है वो सिमिलर गैंग्लियन को जोड़ती है और कनेक्टिव जो है दो डिसिमिलर गैंग्लियन को जोड़ने का काम करती है। तो ये सुप्रा इसोफेजियल और सब इसोफेजियल के बीच जो है ये जो कनेक्शन दिख रहा है आपको ये है सरकम इसोफेजियल कमिश्योर। और नीचे की ओर जो है सरकम इसोफेजियल कमिश्योर से नीचे सब इसोफेजियल जो है वो आकर 11 जोड़ी गैंग्लियन का फ्यूजन जो है एक मैसिव रचना का निर्माण करेगा। इसका नाम है वेंट्रल थोरासिक गैंग्लियोनिक मास। तो ये जो रचना है ये है वेंट्रल थोरासिक गैंग्लियोनिक मास।
इस ग्यारह जोड़ी जो फ्यूजन हुआ गैंग्लियन का, इससे निकलेंगी इलेवन पैर्स ऑफ़ नर्व्स। इनमें से तीन जोड़ी तो सिफेलिक होंगी और बाकी जो आठ जोड़ी है वो थोरासिक कहलाएँगी। सिफेलिक जो नर्व्स हैं इनमें वो जाएगी एक मैंडिबल को, मैंडिबुलरी, मैक्सिलरी, मैक्सिला को और मैक्सिलुलरी, मैक्सिलुली के को देने का कार्य करेगी। और पीछे जो है फिर आए नीचे थोरासिक में से तीन जोड़ी तो जाएगी मैक्सिलीपीड को फ़र्स्ट सेकंड थर्ड, और पाँच जोड़ी जो चलन टांगे हैं फाइव पैर्स वॉकिंग लेग उनको सप्लाई करने का कार्य करेगी। नीचे वेंट्रल थोरासिक गैंग्लियोनिक मास जो है वेंट्रल नर्व कॉर्ड से जुड़ेगा और इसमें छह वेंट्रल गैंग्लियन जो है पाए जाएँगे, जो कि हर एब्डोमिनल सेगमेंट में एक एक गैंग्लियन प्रेजेंट रहेगा। और इस वेंट्रल गैंग्लियन से जो है जो एब्डोमिनल रादर गैंग्लियन है, इनसे निकलेंगी तीन जोड़ी, हर एक से तीन जोड़ी नर्व। ये है एक जोड़ी पीडल नर्व जो जाएगी पीडल प्लियोपॉड को, और एक जोड़ी एक्सटेंसर और एक जोड़ी फ्लेक्सर। नाम से ही लग रहा है एक्सटेंसर जो है वो जाएगी एक्सटेंसर पेशियों को, फ्लेक्सर जो नर्व है वो जाएगी फ्लेक्सर पेशियों को। तो इस प्रकार से पीडल नर्व जो है प्लियोपॉड को, जो तैरने में सहायक होंगे उनको दे इनर्वेट करेगा। एक्सटेंसर और फ्लेक्सर जो है ये दोनों पेशियों को इनर्वेट करने का काम करेगी। और लास्ट एब्डोमिनल जो गैंग्लियन है उससे सीरीज ऑफ़ नर्व्स निकलेंगी जो कि यूरोपॉड या टेल रीजन जो टेल्सन पार्ट है उसमें प्रवेश करेगी। तो इस तरह से जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है उसके पार्ट हो गए supra oesophageal, sub oesophageal, ventral thoracic ganglionic mass, ग्यारह गैंग्लियन का फ्यूजन, और फिर उसके बाद जो है छह एब्डोमिनल गैंग्लियन जो कि वेंट्रल नर्व कॉर्ड से जुड़े। और इनसे निकलने वाली जो नर्व्स हैं वो आ गई पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, जिसमें ऊपर की ओर सिफेलिक पार्ट में एंटीनरी, एंटीन्यूलरी और ऑप्टिक, और उसके बाद जो है नीचे से ये सिफेलिक पार्ट बचे हुए तीनों उसको सप्लाई करेगी। थोरासिक के तीन जोड़ी मैक्सिलिपीड और पाँच जोड़ी वॉकिंग लेग्स, और उसके बाद जो है प्रत्येक एब्डोमिनल से तीन तीन जोड़ी nerves pedal, extensor and flexor को जाएगी। अब जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है, ये ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, ये सर्कम इसोफेजियल जो कनेक्टिव है इसके बीच में है, जिसमें एक जोड़ी विसरल गैंग्लियन है जो सीधी लाइन में प्रेजेंट है, और एक जोड़ी जो है कमिशरल गैंग्लियन है जो कि इस कनेक्टिव पर प्रेजेंट है। और ये जो विसरल और कमिशरल गैंग्लियन है, इनसे जो नर्व निकलेगी ये इनर जाएगी सिफेलिक स्टोमक और जो सॉरी कार्डियक स्टमक और पाइलोरिक स्टमक में। तो इस तरह से ये नर्वस सिस्टम जो है प्रॉन का, ये वेल डेवलप्ड है, टिपिकल एनिलिडियन टाइप का ही है, लेकिन यहाँ पर जो आर्थ्रोपोडियन का स्टाइल है वो है गैंग्लियन का फ्यूजन। तो इस तरह से ये तीनों टाइप के नर्वस सिस्टम जो है इसमें वेल डेवलप्ड है palaemon या प्रॉन में। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे सेंस ऑर्गन, और इसमें हम बात करेंगे संयुक्त नेत्र की, फोटो रिसेप्टर ऑर्गन की, उसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.